नेपाल बेंक लिमिटेट लाई चाट बाटा हेडना हुँँचा बने क्ये गरने बेंक इस्ट्रोंग भाए पनी आयना फंडामेंटली सबाई तरिका बाटा इस्ट्रोंग छा तरपनी प्राइच चाहिं बढ़ना सकेको छे ना यहां हेडना सकना हुँँचा इसको प्राइच 2012 को नजीक मां हुदा 2012-13 मां हुदा इसको प्राइच चाहिं 320 सम्मा पुगे को देखिंचा हाइस प्राइच अईली सम्मा को यो नही हो यानी बीयाल बेंक को तेस प्राइच यहां बाट गिरावट आयारा तो प्राइच को 200 को हारा हारी मा एक से नव्य रुपयमा पुगे को थियो तेस प्राइच फेरी बढ़ेरा 2014-2015 को बीच मां चाहिं अगस्ट 2014 मां चाहिं 1585 पुगेको देखिंच यह नही हाई हो याश प्राइच लुपयमा देखिंच यह निरंतर गड़ आयाको देखिंच 600 रुपय यां टस गरेको चाहिंणा बेंकले यह पच्छी को हाई चाहिए तपवई को कती छा भाने पची 575 यह पच्छी चाहिए 2021 को अगस्त मा देकिन जुन पच्छी लो बूल थियो यह पच्छी यह पच्छी को प्राइज निरंतर यहां देखने सक्छनम चत पए यह 575 को आसपास देखिन लगा अत्तार घड़ दे आयको चाहिए यह दुई वर्ष को पिरेड मा दुई वर्ष तीन वर्ष एककाईस बाइस त्याईस चौबिस फुग्ण धाली सक्यो एकदम में बीरिस ने देखिन चाहिए स्टोक लाई हरनु परदा चाट बाट अवा फ्यूच वर्मा कस्तो देखिन चाहता है साथी हरू नेपाल बिंक लेमिटेड लाई वीकली बेसिस माई हरनु परदा बोलिंगर बैन बाटा हे रहूं बोलिंगर बाटा हे रहनु परदा बोलिंगर बाटा हे रहनु परदा पनी त्यस्तो पोजिटिक देखिदाई ना होरिजेंटल होना खोजे को देखिन चा बोलिंगर बैन तर फेरी डाउन ट्रेंड स्टाट बाई को देखिन चाहां यहां बाट चाहिं डाउन जाना थालेको देखिएंच अक्टूबर बाट अहले पनी नेगिडिप नाइछा अहले बोलूमले पनी साथ दियेको देखिए दाइना यहां चाहिं बोलिंगर बैंड बाट पनी पोजीटिफ फुने अस्ता देखिए दाइना यहां चाहिए आलीकर थी positive signal देखेना थालेको थियो Bollinger Band horizontal बैराखेको थियो और mid band माझे green candle हरू firm बैराखेको देखें छा तर फेरी Bollinger Band downtrend माँ देखें को था तेस कारण Bollinger Band बाटा जाएं ते थी positive ने अस्ता देखें दाएं आईता नेपाल बेंक लेमिंडेट माझे तेसे गरी मुविंग आपरिज कन्वर्जन और डाइबर्जन बाटा है नू परदा कस्तो देखिन चाहिए यहां बाटा है रहों EMA CD बाटा है नू परदा पनी तेसे तो रामरो संकेत देखी दाई ना टेक्निकली है नू परदा तेसे गरी RSI बाटा है रहों मुमेंट कस्तो देखाऊं चाहिए स्टोक ले अब RSI बाटा स्टोक को मुमेंट लाए हेर दा RSI बाटा पनी तेसे तो आज लागदो अवस्ता देखी देना स्टम या मिटम को हिसाब ले हेर नू बढ़दा बाटा है रहों पचास दिन को मुविंगर एवरेज बाटा है रहों कस्तो देखाऊं चाहिए रहों बडुमेंगर बाटा केरे मोविंग एवरेज बाटा बाटा पनी नेगटिब देखीन चाहिए ठेकनीकली नेपाल方面 क rę्क लीमिटेड लाए हेर नू पडदा बोलिंगर बैन बाटा होस, EMA CD बाटा होस, Moving Average बाटा होस, RSI, कुनी पनी इंडिकेटर बाटा, रामरो संकेत देखी राहे को छाई न, एउटा next इंडिकेटर लगा रहे हैरों, सुपर्ट्रेंड बाटा कस्तो देखींचा, सुपर्ट्रेंड बाटा, नेपाल बिंग लिमिटेड लाए हैर दा, सुपर्ट्रेंड बाटा पनी, सेल सिगनल देखींचा, यहाँ देखींचा, अईले सम्मा सेल सिगनल ने महलेट देखींचा, 2021, नोवेंबर देखींचा, अईले सम्मा पनी नेगिटिप नहीं छा, अईन समग्रमा टेक्निकली हेरनो पर दा राम रोशन के देखी दाए ना कुने पनी अंगल बाचा टेक्निकल परस्पेक्टिब बाचा हेरनी होगाने नेपाल बेंक लिमिटेड लाए साथेहरो अब टेक्निकली येति नहीं छा तरो तपाइले इन्बेस्टिंग को लागी चाहिए नेपाल बेंक लिमिटेड लाए चाहिए नसो टाउन को लागी थोरी पोर्शन वहाए पनी राखनु परने खालको इसको हाई प्राइच चाहिए माल तपाइले चार्ट मा देख कमपनी ले ग्रोथ गर्ने शा वानने अपक्षिया येदी सकरात्मक सोच राखने हो वाने फंडामेंटली स्टोग नहीं छा फंडामेंटली हेरनोपर्दा कुने पिनी संका छाई ना राम्रो ने गर्ने शा फ्यूचर मा जुन चाहिए प्राइच बनी डिजब गर्छा ग्राम नंबर बाच हेरनोपर्दा पनी एक दम्हें फियर व्यालियू मा देखीए चाहिए सायादाई सबे बंदा सस्तो स्क्रिप्ट होला नेपसे मां भायको NTC रा NBL बेंग तेसकाराण यो बेंग लाइचाई तपाइले कम प्राइज मां शा राखी राखदा केई क्वांटिटी लाइचाई तेस्तो नराम रो जाइँ मुदैना राम रो नहीं हुन्छा एथी बंदाई तो पैर समच्छे वाट बिदा हुना चाहाए हाउस्त नवस्कार